नमस्कार, Absolute Spoken English Wardha में मैं Pravin sir आपका स्वागत करता हूं। और आज हम सीखने वाले हैं ऐसे इंग्लिश सेंटेंस जो आपकी इंग्लिश को परफेक्ट बना देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Have patience, everything will be all right. धीरज रखो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं जानता हूं ये वक्त मुश्किल है, हर तरफ कोरोना कोरोना चल रहा है, लेकिन अपना टाइम आएगा। Have patience, everything will be all right. धीरज रखो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। I have not got any success yet. मुझे अब तक कोई सफलता नहीं मिली है। मैं दिन रात मेहनत कर रहा हूं, लेकिन I have not got any success yet. मुझे अब तक कोई सफलता नहीं मिली है। Is there any bakery nearby? आसपास कोई बेकरी है क्या? मुझे केक चाहिए था, इसीलिए भैया। Is there any bakery nearby? आसपास कोई बेकरी है क्या? That girl was staring at me. वो लड़की मुझे घूर रही थी। मैं उसे जानता नहीं हूँ, लेकिन वो लड़की मुझे घूर रही थी, कुछ तो गड़बड़ है। That girl was staring at me. वो लड़की मुझे घूर रही थी। There is no sense in waiting now. अब इंतजार करने में कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उसने कहा था बारह बजे आऊंगा, अब पांच बज चुके हैं, अब तक वो नहीं आया, इसीलिए there is no sense in waiting now. अब इंतजार करने में कोई मतलब नहीं है। I apologize if I offended you. मैं माफी मांगता हूं अगर मैंने आपका दिल दुखाया हो। जो बातें मैंने बोली उसका उद्देश्य आपका दिल दुखाना बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन फिर भी I apologize if I offended you. मैं माफी मांगता हूं अगर मैंने आपका दिल दुखाया हो।
No one knows why Sushant Singh Rajput committed suicide. कोई भी नहीं जानता कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या क्यों की। जो हुआ दुखद हुआ, लेकिन क्यों हुआ ये आज राज है, क्योंकि no one knows why Sushant Singh Rajput committed suicide. कोई भी नहीं जानता कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या क्यों की। What will you do after tenth standard? तुम दसवीं के बाद क्या करोगे? दसवीं का रिजल्ट लग चुका है, इसीलिए लोग पूछेंगे What will you do after tenth standard? तुम दसवीं के बाद क्या करोगे? आप दसवीं के बाद जो भी करने वाले हो आपको ऑल द बेस्ट। और इंग्लिश जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत आवश्यक है और इस चैनल पर आप अपनी इंग्लिश को परफेक्ट बना सकते हो, इसीलिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.